क्या आप जानते हैं कि एक दिन ऐसा भी होता है जब शनी देव स्वयम आपके घर आ सकते हैं? हाँ, सही सुना आपने. आज हम आपको बताएंगे शनी जयनती के बारे में एक ऐसा पर्व जो आपके जीवन को पूरी तरह बदल सकता है. जानिये कैसे इस दिन की गई पूजा से आप पा सकते हैं, शनी देव का आशीरवाद और अपने जीवन की हर मुश्किल को कर सकते हैं दूर. तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे कुछ ऐसे खास टिप्स जो आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे. हिंदू धर्म के सबसे महत्वपून परवों में से एक शनी जैन्ती. शनी देव को न्याय और कर्म का स्वामी माना जाता है. ये परव हर साल जेश्ट मास की अमावस्या तिथी को मनाया जाता है और इस साल ये 6 जून 2024 को गुरुवार के दिन पढ़ रहा है. शनी देव का आशीरवाद पाने का सबसे अच्छा मौका है शनी जैन्ती. माननेता है कि इस दिन की गई पूजा से घर में सुक शान्ती का वास होता है और जीवन की हर समस्या का समाधान मिलता है. शनी देव को कर्मों का फल प्रदान करने वाला माना जाता है इसलिए इस दिन की गई पूजा का विशेश महत्व है. अब बात करते हैं उन चीजों की जिन्हें शनी जैन्ती के दिन पूजा थाल में शामिल करना बहत जरूरी है. श्री सच्चा अखिलेश्वर महादेव मंदिर के पुजारी शुभम तिवारी जी के अनुसार इन वस्तूओं को पूजा में शामिल करने से शनी देव की कृपा प्राप्त होती है. इस पवित्र दिन जो भक्त भगवान शनी की पूजा करते हैं और उनके लिए उपवास रखते हैं उन्हें कर्मफल दाता का आशिरवात प्राप्त होता है. ये दिन विशेश रूप से उन लोगों के लिए महत्वपून है जो शनी की वक्री अवस्ता से परिशान हैं क्योंकि शनी देव की पूजा से उनके जीवन में स्थिरता आती है. पूजा के दौरान कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए. सुबह जल्दी उठकर सनान कर लें और स्वच वस्त्र पहने. शनी देव की प्रतिमा के सामने सरसों का तेल का दीपक जलाए. शनी चालीसा का पाथ करें और शनी देव की कथा सुने. काले तिल का दान करें और जरूरत मंदों को भोजन कराएं। तो दोस्तों, इस शनी जैनती पर आप भी भगवान शनी की पूजा करके उनके आशीरवाद को प्राप्त कर सकते हैं। और अपने जीवन की सभी समस्याओं को दूर कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि ये जानकारी आपके लिए लाभ दायक होगी। लोकल एटीम के लिए रिशिकेश से ईशा बिरोरिया की रिपोर्ट।